आजकल pregnancy conceive करना बहुत मुश्किल हो गया है और इसके मेजरली दो कारण होते हैं, या तो महिला के अंदर egg की क्वालिटी अच्छी नहीं होती या फिर मेल के अंदर sperm की क्वालिटी अच्छी नहीं होती। तो आज की इस video में मैं पांच ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे कि महिला की egg की क्वालिटी improve हो जाती है और ऐसे पांच तरीके भी बताऊंगा जिनसे मेल के sperm की क्वालिटी भी इंप्रूव होती है। तो आप इस video को एंड तक ज़रूर देखें और अगर video पसंद आए तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर ज़रूर सेट कर दें और मुझे कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताएं कि आप कितने लंबे समय से प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के इस video को और सबसे पहले बात करते हैं कि egg की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए आप क्या-क्या कर सकती हैं। देखिए, egg की क्वालिटी ख़राब होने का सबसे बड़ा कारण होता है एक तो हार्मोन का इम्बैलेंस हो जाना और दूसरा स्ट्रेस लेवल। आजकल के लाइफस्टाइल में स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा होते हैं और इसी वजह से आपका हार्मोन का संतुलन भी बिगड़ता है, इसी वजह से आपको pregnancy conceive करने में दिक्कत आती है। तो, तो इसमें सबसे पहली चीज़ है अश्वगंधा का सेवन। अश्वगंधा बहुत ही पावरफुल एक जड़ी बूटी है। इसकी मदद से कोर्टिसोल का जो स्तर है वो कंट्रोल में आ जाता है, जिसकी वजह से तनाव कंट्रोल में आ जाता है और तनाव की वजह से आपके जो हार्मोन में इम्बैलेंस हो रहा होता है वो भी आपका इम्प्रूव हो जाता है, आपका कंट्रोल में आ जाता है, जिसकी वजह से आपके जो अंडे बनते हैं महिला के अंदर उनकी भी क्वालिटी इंप्रूव हो जाती है। अब इसको आपको लेना कैसे है, तो आपको रोज़ाना सुबह और शाम आधा आधा चम्मच लगभग दो से तीन ग्राम अश्वगंधा का पाउडर गर्म पानी या फिर दूध में मिलाकर आपको लेना है। इससे आपको मानसिक और शारीरिक तनाव कम होगा, जिससे आपके egg की क्वालिटी इंप्रूव हो जाएगी। दूसरी चीज़ जो आपको करनी है वो है हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन। हरी पत्तेदार सब्जियों में जैसे पालक हो गई, मेथी हो गई, ब्रोकली हो गई, इन सब में फॉलिक एसिड, विटामिन सी और बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट बहुत भरपूर मात्रा में होते हैं, जो कि आपकी फर्टिलिटी को बढ़ाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार होते हैं। फॉलिक एसिड वैसे भी आपके अंडे की क्वालिटी को इम्प्रूव करने में आपकी मदद करता है, जिससे आपकी pregnancy conceive करने के चांसेस काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। इसके लिए आपको हर रोज़ कम से कम एक से दो कटोरी हरी सब्जियों का सलाद लेना है, या फिर आप स्मूदी या फिर पकाकर भी इसको सेवन कर सकते हैं, ताकि आपको ज़रूरी जो विटामिन हैं, ज़रूरी जो मिनरल्स हैं वो आपके बॉडी में पहुंच सकें और जिससे कि आपके egg की क्वालिटी improve हो सके। तीसरी चीज़ जो आपको लेनी है वो है अलसी के बीज। अलसी के बीज में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जो शरीर में किसी भी तरीके की अगर इंटरनल सूजन है तो उसे कम करने में आपकी हेल्प करते हैं, हार्मोन को बैलेंस करते हैं और फर्टिलिटी को इंप्रूव करते हैं। इसके लिए आपको रोजाना एक चम्मच लगभग दस ग्राम अलसी के बीज को सलाद में मिलाकर खाना है। इससे आपके जो egg हैं उनकी झिल्ली मजबूत होती है और उन्हें स्वस्थ बनाए रखने में ये मदद करती है। चौथी चीज़ जो आपको लेनी है वो है मेथी। मेथी में फाइटो एस्ट्रोजन पाया जाता है, जो महिला के अंदर एस्ट्रोजन के लेवल को मेंटेन करने में मदद करती है। अब इसके लिए आपको करना क्या है कि रात को एक चम्मच लगभग पाँच ग्राम मेथी के बीजों को पानी में भिगोकर रख देना है। सुबह खाली पेट इन्हें चबाकर खा लेना है। इससे आपकी जो फर्टिलिटी है उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट मिलेगा और जो आपका हार्मोन इम्बैलेंस हो रहा है वो भी अच्छा हो जाएगा। पांचवी चीज़ जो आपको खानी है वो है बादाम और अखरोट। बादाम और अखरोट में विटामिन ई, सेलेनियम, एंटीऑक्सीडेंट बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अब इसके लिए आपको हर रोज़ पाँच से छः बादाम रात को भिगो देने हैं और सुबह उनको खाना है और दो से तीन अखरोट की जो गिरी होती है वो आपको खानी है। इससे आपके जो egg हैं उनकी क्वालिटी इंप्रूव होगी और फर्टिलिटी आपकी बेहतर हो जाएगी।
अब बात करते हैं कि मेल के sperm की क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए आपको क्या करना है। तो उसके लिए आपको गोखरू का सेवन करना है। गोखरू एक आयुर्वेदिक औषधि है जो कि पुरुषों के अंदर टेस्टोस्टेरोन का जो लेवल होता है उसको बढ़ाने में मदद करती है, जिसकी वजह से आपके जो sperm count होता है वो भी इंप्रूव होता है। इसके लिए आपको रोज़ाना आधा चम्मच लगभग दो तीन ग्राम गोखरू का पाउडर गर्म पानी या दूध से ले के साथ आप ले सकते हैं, जिससे आपको टेस्टोस्टेरोन का लेवल बढ़ता है और आपके जो sperm होते हैं उनकी क्वालिटी इंप्रूव होती है। दूसरी चीज़, आपको केसर का दूध जरूर लेना है। केसर के दूध में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपके ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करते हैं और अच्छे ब्लड सर्कुलेशन की वजह से आपके अंदर sperm की क्वालिटी भी इंप्रूव होती है। एक गिलास गर्म दूध में दो से तीन केसर के दाने आपको डालने हैं, धागे जो होते हैं वो डालने हैं और सोने से पहले आपको इन्हें पी लेना है ताकि इससे आपका जो sperm count है वो इम्प्रूव हो सके। तीसरी चीज़ है अश्वगंधा और शिलाजीत। अश्वगंधा और शिलाजीत को मिश्रण के तौर पर आपको यूज़ करना है ताकि आपकी जो sperm quality है वो थोड़ी इंप्रूव हो सके। इसके लिए आपको दो से तीन ग्राम अश्वगंधा, लगभग आधा आधा चम्मच अश्वगंधा और शिलाजीत दोनों को दूध में रात में मिलाना है और इसे पी लेना है। लेकिन इसको लेने से पहले एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, क्योंकि ये आपकी बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसे झेल सकती है या नहीं झेल सकती है। चौथी चीज़ है दूध और खजूर। खजूर में विटामिन, मिनरल, एंटीऑक्सीडेंट बहुत सारे होते हैं जो कि आपके शरीर में शुक्राणुओं की संख्या को बढ़ाते हैं, गुणवत्ता को बढ़ाते हैं। दो से तीन आपको खजूर एक गिलास गर्म दूध में डालकर सुबह खाली पेट खाने से आपके शरीर में एनर्जी भी रहती है और आपका sperm count भी थोड़ा सा इंप्रूव होता है। पांचवी चीज़ है तुलसी के बीज। तुलसी के बीज में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाते हैं और जैसा मैंने अभी आपको बताया कि अगर आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा तो आपके अंदर sperm quality भी आपकी बढ़ेगी, क्वांटिटी भी बढ़ेगी। तो एक चम्मच लगभग पाँच से सात ग्राम आपको तुलसी के बीज को पानी में भिगो कर रख देना है और सुबह उसका सेवन कर लेना है। इससे आपकी एक तो इम्यूनिटी इंप्रूव होगी और साथ ही आपकी जो sperm quality है वो भी इंप्रूव होगी। तो ये वो दस चीज़ें जो आपको प्रेगनेंसी अगर आप प्लान कर रहे हैं और आपको pregnancy conceive करने में दिक्कत आ रही है तो ये दस चीज़ें आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए ताकि फर्टिलिटी चाहे वो मेल की हो या फीमेल की हो वो दोनों ही इंप्रूव हो सके। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। तो इस video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव कॉन्टेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर ज़रूर सेट कर दें। अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।